हेलो वन, उत्तर प्रदेश का बजट यहाँ पर कल प्रस्तुत किया गया और इस साल के बजट 2022-23 के यहाँ पे जो प्रमुख तथ्य, सार और घटनाक्रम रहे हैं, हाइलाइट्स क्या रहे हैं इस साल के बजट में, उनको यहाँ पर ध्यान से समझ लीजिए, क्योंकि यूपी का जो बजट है काफ़ी इंपॉर्टेंट है। काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पे सरकार के द्वारा इसमें घोषित की गई हैं कई अलग अलग प्रोस्पेक्टिव के लिहाज से। लेकिन यहाँ पर बजट को लेकर जो कि जो प्रमुख क्वेश्चन यहाँ पर बन सकते हैं, पूछे जा सकते हैं, जो हाईलाइट्स रहे हैं, उनको यहाँ पर देखना है। सारी चीज़ों को ग्राफिक्स के थ्रू अच्छे से यहाँ पर स्टडी करेंगे। वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा क्योंकि बजट से रिलेटेड हर एक घटनाक्रम को अच्छे से यहाँ पे कवर किया जा रहा है। तो चलिए देखते हैं यहाँ पे बजट को लेकर क्या रहा है विशेष। देखिए, उत्तर प्रदेश सरकार का जो ये बजट रहा है, इस साल के बजट में अगर देखिए तो 2022-23 का जो ये पूरा बजट आपका रहा है, प्रदेश के द्वारा विधानसभा में यहाँ पे प्रस्तुत किया गया है बजट सत्र में। यहाँ पर देखा जाए तो यूपी का जो बजट आपको आया है ये आप देख सकते हैं करीब छह लाख पंद्रह हजार पाँच सौ अट्ठाईस दशमलव नौ सात करोड़ का बजट यहाँ पर इस साल रखा गया। डेटा ध्यान रखिएगा, छह लाख पंद्रह हजार पाँच सौ अट्ठाईस दशमलव नौ सात करोड़ का ये बजट प्रस्तुत किया गया है। और आत्मनिर्भर उत्तर प्रदेश के संकल्प के साथ बजट 2022-23 यहां पे रखा गया है। इस बजट में देखिए तो साथ ही साथ कहा गया है कि जन आकांक्षाओं के अनुरूप बजट में उनतालीस हजार एक सौ इक्यासी करोड़ की यहां पर योजनाएं भी सम्मिलित की गई हैं। तो ये दो इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट हैं। बाकी इन डिटेल वे में हम यहां पर समझेंगे क्षेत्र वाइज लेकर के यहां पे सारी जानकारी को। लेकिन उससे पहले बजट में हमेशा जो पूछा जाता है कि घाटा, राजकोषीय घाटा क्या है या आपका राजको प्राथमिक घाटा क्या है, इसको लेकर आपसे लगातार ये प्रश्न पूछे जाते हैं, तो इनको ध्यान से यहां पर देख लीजिए। सबसे पहले ये बहुत इंपॉर्टेंट पहलू है यहाँ पे। देखिए बजट का जो सार है यहाँ पे देखिए आपको जो आंकड़े प्रस्तुत किए जाते हैं किसी भी बजट में, 2020-21 के वास्तविक आंकड़े, 2021-22 के बजट अनुमान और 2021-22 का संशोधित अनुमान, 2022-23 का यहाँ पे एक बजट अनुमान आपको प्रस्तुत किया जाता है। अब देखा जाए अगर यहाँ पर आपको इस साल के बजट में अगर हम देखें तो राजस्व लेखे की जो प्राप्तियां हैं, जिसमें हम कर राजस्व और करेतर राजस्व दोनों को शामिल करते हैं, इसमें देखा जाए तो यह अनुमान बताया गया है कि करीब उनचास, सॉरी, चार लाख निन्यानवे हजार दो सौ बारह दशमलव सात एक करोड़ का यहां पर राजस्व लेखे की प्राप्तियां प्राप्त होंगी, जो देखा जाए पिछले सालों के मुकाबले आपको सबसे ज्यादा यहां पर बताया गया है। इसी तरीके से पूंजी लेखे की प्राप्तियों को देखें तो यह बता आपको इक्यानवे हजार सात सौ उनतालीस करोड़ रुपए बताया गया है। और ये देखा जाए तो पिछले वर्ष के में देखा जाए तो इक्यानवे हजार जो दो सौ छियासी करोड़ ये संशोधित अनुमान निकल कर आया था। कुल प्राप्तियों की बात करें, कुल प्राप्तियों में देखिए तो आपको अर्थात राजस्व लेखे की प्राप्ति और पूंजी लेखे की प्राप्तियां दो, दोनों को हम अगर मिला देते हैं तो यहां पर देखिए इस साल के बजट में बताया गया है कि करीब पांच लाख नब्बे हजार नौ सौ इक्यावन करोड़ रुपए कुल प्राप्तियों के रूप में राज्य सरकार को प्राप्त होने वाले हैं।
अब इसमें देखिए पूंजी लेखे और सारी चीजों के राजस्व लेखे पे व्यय है एक लाख छप्पन हजार का, ब्याज अदायगी है पैंतालीस हजार नौ सौ सत्तासी की, पूंजी लेखे पे जो व्यय है एक लाख उनसठ हजार चार सौ उनतीस का, पूंजीगत परिव्यय बताया गया है कि एक लाख तेईस हजार नौ सौ उन्नीस का करेंगे। ऋण अदायगी पर जो है बत्तीस हजार पाँच सौ तिरसठ करोड़ खर्च किए जाने वाले हैं। इसके अलावा देखिए कुल व्यय, ठीक है, अब यहाँ पर बात करते हैं कुल व्यय के बारे में। साथ ही साथ यहाँ पर देखिए राजस्व बचत, राजकोषीय घाटा और प्रारंभिक घाटा, इनको भी ध्यान रखिएगा। तो कुल व्यय, कुल व्यय का मतलब राजस्व खेल लेखे पर और पूंजी लेखे पर आपने जितना भी व्यय किया है, तो सरकार यहाँ पे व्यय करने जा रही है करीब छह लाख पंद्रह हजार पांच सौ अट्ठाईस दशमलव नौ आठ करोड़ रुपए का यहाँ पर राज्य सरकार, उत्तर प्रदेश की सरकार यहाँ पर इस बार बजट को व्यय करेगी। अब राजस्व बचत अगर हम देखें तो इसमें राजस्व आय राजस्व व्यय को निकाल दें तो ये आपको तैंतालीस हजार एक सौ तेईस दशमलव छह पांच करोड़ की राजस्व बचत होनी है। राजकोषीय जो घाटा इसमें देखिए बताया जा रहा है वो है आपको इक्यासी हजार एक सौ सत्तर दशमलव नौ आठ करोड़ का, और जो प्राथमिक घाटा इसमें है बताया जा रहा है वो पैंतीस हजार एक सौ नब्बे दशमलव पांच दो करोड़ का बताया जा रहा है। तो ये सब यहाँ पे ध्यान रखना, ये डेटा आपको कि राजकोषीय घाटा, प्रारंभिक घाटा कितना कितना रहने वाला है, इन दोनों ही चीजों को ध्यान रखना है क्योंकि ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। अब इसी को यहां पर आप थोड़ा सा ग्राफिक्स के तौर पे यहां पे देख सकते हैं। ये आपका जो डेटा इसमें दिखाया गया है दो तरीके का, देखिए एक जो ब्लू कलर का है ये आय व्यय का अनुमान है जो 2022-23 का जो डेटा इसमें बताया गया है, और ये आपको पिछला डेटा है। तो देखिए जो कर राजस्व है इस साल यहाँ पर देखिए आपको बताया गया तीन लाख सड़सठ हजार एक सौ तिरपन दशमलव सात छह करोड़ है, जो कि पिछले साल दो लाख पचहत्तर हजार दो सौ तैंतालीस करोड़ था। इसी तरह करेत्तर राजस्व के देखिए तो एक लाख पचपन, सॉरी, पंद्रह हजार पाँच सौ चौबीस करोड़ पिछले साल था, दो लाख चौंतीस हजार छः अड़तालीस पॉइंट फोर एट यहाँ पे करोड़ जो है इस साल यहाँ पर बताई गई है। इसी तरह केंद्र सरकार से जो सहायता अनुदान के रूप में प्राप्त होगी इस साल के बजट में बताया गया एक लाख आठ हजार छह सौ बावन दशमलव सात सॉरी चार सात करोड़ रुपए यहाँ पर मिलने वाले हैं, जो पिछले साल के अनुमान से अधिक है। इसी तरीके से राजस्व लेखे, लेखे पर जो यहाँ पे व्यय सरकार करने जा रही है उसका भी यहाँ पर देखा जाए तो आपको पूरा यहाँ पे डेटा दिया गया है, जिसमें देखिए आपको सामान्य जो सेवाएं हैं उस पर करीब एक लाख सत्तर हजार छह सौ सत्तर करोड़ रुपए खर्च करेगी। सामाजिक सेवाओं पे सरकार छह एक लाख उनहत्तर हजार एक सौ अट्ठाईस दशमलव जीरो दो करोड़ यहाँ पर यूपी सरकार खर्च करने जा रही है इस वित्तीय वर्ष में। आर्थिक सेवाओं के लिए यहाँ पर इक्यानवे हजार तीन सौ करोड़ और समुदेशन के रूप में यहाँ पे अट्ठारह हजार करोड़ रुपए का खर्च यहाँ पर बताया जा रहा है। इसी तरीके से पूंजी लेखे पे प्राप्तियों की बात करें तो सरकार के द्वारा देखिए राज्य सरकार का जो आंतरिक ऋण है वो बताया गया है यहाँ पर देखिए आपको कितना है कि करीब आठ लाख सॉरी छियासी हजार छह सौ चौहत्तर करोड़ रुपए है। केंद्र सरकार से कर्ज तथा अग्रिम जो है वो इस साल सिर्फ यहाँ पे पच्चीस सौ करोड़ रहेगा।
और ऋणों और यहाँ पे अन्य वसूलियों के तौर पे दो हज़ार पाँच सौ पैंसठ करोड़ रुपए बताए गए हैं। इसी तरीके से पूंजी लेखे पे व्यय कितना किया जाएगा वो भी सारी चीजें यहाँ पे दी गई हैं। जैसे सामान्य सेवा पर जो पूंजीगत व्यय है वो सात हज़ार तीन सौ अस्सी करोड़ रुपए, सामाजिक सेवा पर पूंजीगत परिव्यय यहाँ पे आपको देखा जाए तो चौवालीस हजार नौ सौ चौदह करोड़ रुपए, आर्थिक सेवाओं पर पूंजीगत परिव्यय बताया गया है कि सात लाख सॉरी इकहत्तर हजार छह सौ पच्चीस करोड़ रुपए दशमलव छह सात करोड़ रुपए व्यय किए जाएंगे। राज्य सरकार के आंतरिक ऋणों के भुगतान में यहाँ पर तीन हजार नौ सौ छियासठ करोड़, केंद्र सरकार से कर्ज और अग्रिम के रूप में पंद्रह सत्तानवे पंद्रह सत्तानवे दशमलव एक सात और कर्ज तथा उधार के रूप में नौ दो हजार नौ सौ छियालीस दशमलव सात आठ करोड़ रुपए यहाँ पे खर्च किए जाएंगे। अब यहाँ पे एक क्वेश्चन हमेशा जो आपसे पूछा जाता है कि जो राज्य सरकार को जो पैसा आता कहां से है और सरकार यहाँ पे व्यय कितना कहां कर रही है, तो उसको भी यहां पर आप देख लीजिए। देखिए सरकार जो है, यूपी की जो सरकार है उसने बताया है कि 2021-22 का यहाँ पे ये उन्होंने बताया है कि जो पैसा खर्च हो रहा है ये यहाँ पे सॉरी आता कहां से है, तो सबसे बड़ा जो हिस्सा है उत्तर प्रदेश सरकार के लिए जो इनकम का सोर्स है वह स्वयं के कर राजस्व है, जो कि छत्तीस दशमलव पांच परसेंट इसका हिस्सा है। दूसरा देखें, दूसरा सबसे बड़ा हिस्सा यहां पर आप देख सकते हैं केंद्रीय करों में राज्यांश के रूप में जो चौबीस दशमलव दो प्रतिशत है। तीसरा सबसे बड़ा हिस्सा है केंद्र सरकार से सहायता अनुदान के रूप में सत्रह दशमलव नौ प्रतिशत। चौथा सबसे बड़ा हिस्सा है लोक ऋण के रूप में तेरह दशमलव एक प्रतिशत। इसके बाद करेतर राजस्व के रूप में तीन दशमलव नौ प्रतिशत है, समस्त लेन देन के शुद्ध परिणाम में तीन प्रतिशत है, लेखा लोक लेखा शुद्ध एक परसेंट है और ऋण और अग्रिम वसूली के रूप में जीरो दशमलव चार प्रतिशत है। इसी तरीके से सरकार के द्वारा यहाँ पे जो व्यय किए जाते हैं, ठीक है, जाता कहाँ है, कहाँ कहाँ सरकार खर्च कर रही है, उसको भी देख लीजिए। यहाँ पर भी आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। जैसे कि पूंजीगत परिव्यय के रूप में यहाँ पे सरकार बीस दशमलव पांच प्रतिशत खर्च करती है, जो सबसे ज्यादा जो आपको व्यय सर, राज्य यूपी सरकार करने जा रही है। दूसरा देखा तो अन्य राजस्व व्यय में तेरह दशमलव सात पांच प्रतिशत है। वेतन और सरकारी कर्मचारियों के लिए तेरह दशमलव एक प्रतिशत है। केंद्र और वेतन सहायता प्राप्त संस्थाओं को बारह दशमलव दो प्रतिशत, पेंशन के रूप में बारह दशमलव आठ प्रतिशत, सहायता अनुदान में नौ दशमलव तीन प्रतिशत, ब्याज के रूप में सात दशमलव छः प्रतिशत, सब्सिडी के रूप में तीन दशमलव आठ प्रतिशत, ऋणों के प्रतिमान के रूप में तीन दशमलव सात प्रतिशत और साथ ही साथ ऋण व अग्रिम के रूप में जीरो दशमलव सात प्रतिशत, स्थानीय निकायों के समुदेशन के रूप में तीन प्रतिशत, ये सरकार के खर्च हैं जो कि इन क्षेत्रों में वो करती है। अर्थात एक रुपए में उसका कहाँ कहाँ कितने कितने पैसे यहाँ पे खर्च करती है उसका ये बताया गया चार्ट है।
अब इसमें देखिए तो सरकार के द्वारा जो सकल राज्य घरेलू उत्पाद यानी कि जीएसडीपी के प्रतिशत के रूप में संकेतक दिए गए हैं, जैसे कि दो हज़ार बाईस तेईस का जो बजट अनुमान है उसमें देख लीजिए, राज्य के स्वयं के कर राजस्व में जो हिस्सेदारी है वो कितना है, दशमलव आठ प्रतिशत है। राज्य और स्वयं के करेत्तर राजस्व में एक दशमलव एक प्रतिशत है, राजस्व बचत में दो दशमलव एक प्रतिशत है, राजकोषीय जो घाटा है वो तीन दशमलव नौ छह प्रतिशत है और कुल उधार व अन्य दायित्व जो है बत्तीस दशमलव पांच प्रतिशत यहाँ पे अनुमान जताया गया है, जो सकल राज्य घरेलू उत्पाद के प्रतिशत के रूप में बताया गया है। साथ ही अगले तीन वर्षों का भी यहाँ पे डेटा दिया गया है कि इसे हम यहाँ पर देखिए आगे चल के राज्य का जो स्वयं कर राजस्व का हिस्सा है वो बढ़ेगा ग्यारह दशमलव एक, ग्यारह दशमलव चार और ग्यारह दशमलव सात प्रतिशत क्रमशः दो हज़ार तेईस चौबीस, चौबीस पच्चीस और पच्चीस छब्बीस में। इसी तरीके से राज्य का स्वयं का करेत्तर राजस्व देखिए यहाँ पर बराबर रहेगा दो हज़ार तेईस चौबीस में एक दशमलव एक, उसके बाद दो हज़ार चौबीस पच्चीस, पच्चीस छब्बीस में यह घट करके एक परसेंट हो जाएगा। राजस्व बचत की बात करें जो दो हज़ार बाईस तेईस के बजट में बताया गया कि दो दशमलव एक प्रतिशत रहेगा, उसे अगले तीन वर्षों में क्रमशः दो हज़ार पाँच, दो, दो दशमलव पाँच, दो दशमलव नौ और तीन दशमलव तीन प्रतिशत रहने के अनुमान बताए गए हैं। इसी तरीके से जो राजकोषीय घाटा है इस वर्ष यहाँ पे 3.96 रहने का अनुमान बताया गया है, जिसे घटा करके अगले तीन वर्षों में तीन दशमलव चार सात प्रतिशत, तीन दो दशमलव नौ छह प्रतिशत और दो दशमलव चार चार प्रतिशत रखने का अनुमान है। इसी तरह उधार और अन्य देवताओं में भी देखिए तो बत्तीस दशमलव पाँच प्रतिशत दो हज़ार बाईस तेईस के बजट के अनुमान में बताया गया है, जो अगले तीन वर्षों में ये बत्तीस दशमलव आठ, बत्तीस दशमलव पाँच और इकतीस दशमलव सात प्रतिशत यहाँ पे क्रमशः दो हज़ार तेईस चौबीस, चौबीस पच्चीस और पच्चीस छब्बीस में रहने के अनुमान बताए गए। इसके बाद ये राजकोषीय घाटे के अपघटन यहाँ पे बताए गए हैं करोड़ रुपए में, और इस साल में अगर देखा जाए तो जो सरकार के राजस्व बचत हैं वो तैंतालीस हजार एक सौ चौबीस करोड़, पूंजीगत जो परिव्यय है बारह सौ, बारह हजार नौ सौ, सॉरी, एक लाख तेईस हजार नौ सौ बीस करोड़ और शुद्ध व ऋण व एवं अग्रिम के रूप में तीन सौ बयासी करोड़ का यहाँ पे अनुमान बताया गया है। चलिए बात करते हैं इस साल के बजट में सरकार के द्वारा कौन-कौन सी यहाँ पे प्रमुख घोषणाएं की गई हैं। तो क्षेत्रवार यहाँ पर एक-एक करके सारी चीजों को पढ़ते और समझते चलते हैं, ठीक है। सबसे पहले देखिए अवस्थापना और औद्योगिक विकास के लिए हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे और इसमें देखिए मेरठ और प्रयागराज तक पांच सौ चौरानवे किलोमीटर लंबी छह लेन गंगा एक्सप्रेसवे परियोजना हेतु भूमि क्रय का कार्य लगभग पूर्ण हो गया है और निर्माण कार्य प्रक्रियाधीन है और इसके लिए छह सौ पंचानवे दशमलव तीन चार करोड़ रुपए की व्यवस्था को प्रस्तावित किया गया है इस साल के बजट में। दूसरी जो घोषणा यहाँ पे अवस्थापना और औद्योगिक विकास के क्षेत्र में की गई है कि प्रदेश के सभी ग्रीनफील्ड एक्सप्रेसवेज के किनारे इंडस्ट्रियल कॉरिडोर विकसित करने का निर्णय लिया गया है और इसके प्रथम चरण में 500 करोड़ रुपए की व्यवस्था को प्रस्तावित किया गया।
अवस्थापना विकास के अंतर्गत ही प्रधानमंत्री गतिशक्ति योजना के अंतर्गत मल्टी मॉडल कनेक्टिविटी परियोजना को आठ सौ सत्तानवे करोड़ और ऑप्टिकल फाइबर केबल नेटवर्क पूंजीगत परियोजनाओं को 300 करोड़ रुपए की यहां पे व्यवस्था को प्रस्तावित किया गया। फास्ट ट्रैक प्रोजेक्ट प्लानिंग के लिए PM Gati Shakti national master plan, संभावित बिजनेस पार्टनर्स के लिए उच्च गुणवत्ता की औद्योगिक स्थापना हेतु सुविधाएं, अटल इंडस्ट्रियल इंफ्रास्ट्रक्चर मिशन का कार्यान्वयन किया जाएगा, जिसके प्रथम चरण के लिए यहां पे 100 करोड़ का प्रस्ताव दिया गया है। अवस्थापना विकास के अंतर्गत ही प्रदेश में डिजिटाइजेशन को बढ़ावा देने के लिए पूंजीगत परियोजनाओं को 200 करोड़ रुपए की प्रस्तावना यहां पे बजट दो हज़ार बाईस तेईस के रखी गई है। इसी तरीके से अवस्थापना और विकास के साथ साथ यहाँ पे स्वास्थ्य और चिकित्सा को भी इस साल के बजट में यहाँ पे प्रमुख महत्ता दी गई, जिसमें पहला देखिए पॉइंट यहाँ पे प्रदेश में 9 से 14 वर्ष की 1 लाख बालिकाओं को एचपीवी वैक्सीन की दोनों खुराक से आच्छादित किए जाने हेतु 50 करोड़ रुपए की यहाँ पे व्यवस्था को प्रस्तावित किया गया। इसी तरह से राज्य कर्मचारियों, पेंशनरों की असाध्य बीमारी के उपचार हेतु राज्य कर्मचारी कैशलेस चिकित्सा योजना हेतु यहाँ पे 100 करोड़ की व्यवस्था को प्रस्तावित किया गया। स्वास्थ्य एवं चिकित्सा में राज्य औषध नियंत्रण प्रणाली के सुदृढ़ीकरण हेतु खाद्य औषध प्रयोगशालाओं एवं मंडली कार्यशालाओं के निर्माण के लिए 50 करोड़ रुपए की व्यवस्था की व्यवस्था को बजट में प्रस्तावित किया गया। राज्य कर्मचारियों के पेंशनों की असाध्य बीमारी के लिए राज्य कर्मचारी कैशलेस चिकित्सा हेतु 100 करोड़ का प्रस्ताव रखा गया। साथ ही मातृत्व प्रधानमंत्री वंदना योजना के लिए 320 करोड़ रुपए, तीन सौ बीस दशमलव जीरो सात करोड़ का प्रस्ताव है। वहीं पंद्रहवें वित्त आयोग की संस्तुतियों के अधीन 2908 करोड़ रुपए की व्यवस्था को प्रस्तावित किया गया है। आयुष्मान भारत योजना हेतु 560 करोड़ रुपए और आयुष्मान भारत मुख्यमंत्री जन आरोग्य योजना के लिए 250 करोड़ रुपए उत्तर प्रदेश के बजट 2022-23 में प्रस्तावित किए गए हैं। साथ ही राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन के लिए दस हजार पांच सौ बहत्तर दशमलव चार दो करोड़ रुपए की व्यवस्था को प्रस्तावित किया। तो प्रधानमंत्री आत्मनिर्भर स्वास्थ्य भारत योजना हेतु 620 करोड़ रुपए की व्यवस्था को भी इस साल के बजट में प्रस्तावित किया गया है। जितनी भी योजनाएं हैं उनके बजट में कौन-कौन सी योजनाओं के लिए कितना बजट आवंटित किया गया है, योजनाओं को ध्यान में रखिएगा और इनके बारे में भी आपको थोड़ा स्टडी करनी पड़ेगी क्योंकि बजट में इन्हें हाईलाइटेड किया गया है, तो इनके बारे में आपको मेन क्वेश्चन भी पूछे जा सकते हैं। चलिए अगला देखते हैं सामाजिक सुरक्षा के क्षेत्र में इस साल के बजट में क्या विशेष रहा। सबसे पहली बात देखिए, इस साल के बजट में कहा गया है कि बुजुर्ग पुजारियों, संतों, पुरोहितों के समग्र कल्याण की योजनाओं हेतु एक क्रियान्वयन हेतु बोर्ड का गठन करने हेतु 1 करोड़ रुपए की व्यवस्था को प्रस्तावित किया गया।
जो कुष्ठावस्था विकलांग भरण पोषण योजना के अंतर्गत तीन हजार रुपए प्रति माह की दर से चौंतीस दशमलव पाँच जीरो करोड़ रुपए की व्यवस्था को प्रस्तावित है। वहीं मैनुअल स्कैवेंजर्स की मृत्यु क्षतिपूर्ति योजना हेतु डेढ़ करोड़ रुपए को प्रस्तावित किया गया है। तो यहाँ पर देखिए कई बार नालों और यहाँ पे सीवेज के सफाई के दौरान कई लोगों की मृत्यु हो जाती है, तो उसके लिए यहाँ पे डेढ़ करोड़ रुपए की योजना को प्रस्तावित किया गया है। मुख्यमंत्री सामूहिक विवाह योजना को देखें तो 600 करोड़ रुपए और दिव्यांग भरण पोषण अनुदान हेतु दो हज़ार बाईस तेईस में 1000 करोड़ रुपए की व्यवस्था को सामाजिक सुरक्षा के तहत प्रस्तावित किया गया। सामाजिक सुरक्षा में ही राज्य सरकार के द्वारा निराश्रित महिला पेंशन योजना के अंतर्गत पेंशन की धनराशि एक हजार रुपए प्रतिमाह कर दिया गया। इसमें 31 लाख महिलाओं को लाभान्वित किया गया है और वित्तीय वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस में योजना के लिए चार हजार बत्तीस करोड़ रुपए प्रस्तावित हैं। युवा कल्याण को भी इस साल के बजट में महत्ता प्रदान की गई है और युवा कल्याण के कई अलग-अलग पहलुओं को लेकर के प्रदेश सरकार के द्वारा कई यहाँ पर विकास और योजनाओं को यहाँ पर घोषित किया गया, जिसमें देखिए खेल को यहाँ पर एक इंपॉर्टेंस देते हुए खेल अवस्थापनाओं एवं अन्य सुविधाओं को उपलब्ध कराने हेतु वित्तीय वर्ष 2021-22 से प्रदेश में 36 अवस्थापनाओं का निर्माण करना, 6 अत्याधुनिक जिन, सॉरी, जिम यहाँ पे विभिन्न जनपदों में स्थापित किए जाएंगे। भारत सरकार की खेलो इंडिया एक जनपद एक एक खेल योजना के अंतर्गत प्रदेश के 75 जनपदों में खेलो इंडिया सेंटर्स को स्थापना को देखिए यहाँ पे बजट में प्रस्तावित भी किया गया है। खेल के विकास एवं उत्कृष्ट कोट के खिलाड़ी तैयार करने हेतु जनपद मेरठ में मेजर ध्यानचंद खेल विश्वविद्यालय के निर्माण में 700 करोड़ रुपए की धनराशि व्यय होगी और विश्वविद्यालय की स्थापना के हेतु यहाँ पे 50 करोड़ रुपए की व्यवस्था को प्रस्तावित किया गया। जनपद वाराणसी में एक अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम की स्थापना के लिए भूमि क्रय हेतु यहाँ पे पंचानवे करोड़ रुपए की व्यवस्था को प्रस्तावित किया गया है। इसी तरीके से युवा अधिवक्ताओं के कार्य के शुरुआती तीन वर्षों के लिए किताब एवं पत्रिका क्रय करने हेतु आर्थिक सहायता प्रदान करने हेतु 10 करोड़ रुपए की यहाँ पे व्यवस्था को प्रस्तावित किया गया। युवाओं के विभिन्न क्षेत्रों में उद्यमशीलता नवाचार को बढ़ावा देने के लिए नई स्टार्टअप नीति 2020 के अंतर्गत पांच वर्ष में प्रत्येक जनपद में कम से कम एक कुल, एक तथा कुल 100 इंक्यूबेटर्स एवं 10,000 यहाँ पे स्टार्टअप की स्थापना का भी लक्ष्य निर्धारित किया गया। इस साल के बजट में यहाँ पर देखा जाए तो स्वामी विवेकानंद युवा सशक्तिकरण योजना के अंतर्गत 2022-23 के लिए 1500 करोड़ रुपए की व्यवस्था को प्रस्तावित किया गया। वहीं प्रतियोगी छात्रों की कोचिंग की सुविधा उपलब्ध कराने हेतु मुख्यमंत्री अभ्युदय योजना का विस्तार प्रदेश के सभी जनपदों में किया जा रहा है और योजना हेतु यहाँ पे 30 करोड़ रुपए की व्यवस्था को प्रस्तावित किया जाएगा।
अगला टॉपिक इसमें बाल कल्याण को लेकर है। इस बार यहाँ पे, इस बार के बजट में देखा जाए तो बाल कल्याण को भी यहाँ पे महत्ता देते हुए कुछ टॉपिक्स को यहाँ पर इंक्लूड किया गया है। जैसे कोविड 19 के संक्रमण के कारण अनाथ और प्रभावित हुए बच्चों के भरण पोषण, शिक्षा, चिकित्सा आदि व्यवस्था हेतु जून 2021 से उत्तर प्रदेश मुख्यमंत्री बाल सेवा योजना का संचालन हो रहा है। योजना के अंतर्गत पात्र बच्चों को चार हजार रुपए माह प्रति माह की आर्थिक सहायता यहाँ पे प्रदान की जा रही है। इसी तरीके से कुपोषण के मुद्दों को दूर करने हेतु 203 ब्लॉक स्तरीय केंद्रों को बढ़ावा देकर कुपोषण पुनर्वास केंद्रों को ब्लॉक से जिलों से ब्लॉक स्तर तक ले जाने के लिए बजटीय प्रावधान है। प्रदेश के जनपदों में 2740 महिला पुलिस कार्मिकों, 10,370 महिला बीटों का आवंटन किया गया। आंगनबाड़ी कार्यकर्त्रियों को बेहतर कार्य प्रदर्शन हेतु प्रेरित करने के लिए सितंबर 2021 से पंद्रह सौ रुपए प्रतिमाह की दर से प्रोत्साहन राशि यहाँ पे दी जा रही है। तो महिला उत्थान को भी यहाँ पर इस बजट में रखा गया है। महिला के उत्थान के लिए सूक्ष्म एवं लघु उद्योग में मिशन शक्ति कार्यक्रम के अंतर्गत महिलाओं की सुरक्षा, सशक्तिकरण, कौशल विकास हेतु यहाँ पे 20 करोड़ की व्यवस्था को प्रस्तावित किया गया। वहीं महिलाओं की अधिक भागीदारी हेतु यहाँ पर तीन महिला पीएसी बटालियन लखनऊ, गोरखपुर और बदायूं में इनका गठन किया जा रहा है। समस्त जनपदों में साइबर हेल्प डेस्क की स्थापना की जा रही है। महिला सामर्थ्य योजना के तहत बहत्तर दशमलव पांच जीरो करोड़ की व्यवस्था यहाँ पे प्रस्तावित की गई है। किसान कल्याण को भी इस साल के बजट में यहाँ पर प्रमुख विशेषता के तौर पे शामिल किया गया है। किसान कल्याण को लेकर देखिए जो घोषणा की गई है कि रबी विपणन वर्ष 2022-23 में सरकार के द्वारा गेहूं का न्यूनतम समर्थन मूल्य 2015 प्रति क्विंटल निर्धारित किया गया है। वहीं प्रदेश में गेहूं क्रय अवधि दिनांक 1 अप्रैल से 2022 से 15 जून तक या 2022 तक यहाँ पे निर्धारित रहेगी। मुख्यमंत्री कृषक दुर्घटना कल्याण योजना के अंतर्गत दुर्घटनावश मृत्यु या दिव्यांगता की स्थिति में 5 लाख रुपए दिए जाने का प्रावधान है। वित्तीय वर्ष 2022-23 के बजट में इस योजना के अंतर्गत 650 करोड़ रुपए की व्यवस्था को भी प्रस्तावित किया गया। किसान के कल्याणों के लिए कृषकों को पर्याप्त मात्रा में उर्वरकों की उपलब्धता को भी सुनिश्चित किया जाएगा। साथ ही 2021-22 में निन्यानवे दशमलव आठ जीरो लाख मीट्रिक टन उर्वरक का यहां पर वितरण भी किया गया है। वर्ष 2022-23 में देखें तो एक सौ उन्नीस दशमलव तीन जीरो लाख मीट्रिक टन उर्वरक के वितरण का लक्ष्य भी बजट में यहां पे बताया गया। किसान कल्याण के तहत ही सरकार के द्वारा चौंतीस हजार तीन सौ सात राजकीय नलकूपों, दो सौ बावन लघु डाल नहरों द्वारा कृषकों को मुफ्त सिंचाई की सुविधा उपलब्ध कराई कराई जा रही है। मुख्यमंत्री लघु सिंचाई योजना के अंतर्गत 1000 करोड़ रुपए की व्यवस्था इस साल के बजट में प्रस्तावित की गई।
कृषि उत्पादन में गुणवत्तायुक्त बीजों का सर्वाधिक महत्व है, इसलिए 2021-22 में करीब साठ दशमलव वन जीरो लाख कुंटल बीजों का वितरण किया गया और 2022 में साठ दशमलव जीरो दो जीरो लाख कुंटल बीजों के वितरण को भी प्रस्तावित किया गया है। अर्थात कि यहाँ पर देखा जाए तो पॉइंट वन जीरो लाख कुंटल बीजों को यहाँ पर अधिक ऐड कर दिया गया है। किसान कल्याण में ही देखा जाए तो कृषकों को सिंचाई हेतु तो डीजल विद्युत के स्थान पर वैकल्पिक ऊर्जा के प्रबंधन के अंतर्गत प्रधानमंत्री किसान ऊर्जा सुरक्षा उत्थान महाअभियान योजना के अंतर्गत कृषकों के क्षेत्रों में सोलर पंपों की स्थापना कराई जा रही है। वित्तीय वर्ष 2022-23 में करीब 15,000 सोलर पंपों की स्थापना भी कराई जाएगी। कानून व्यवस्था के अंतर्गत अगर हम देखें तो पुलिस के आवासीय भवनों के लिए 800 करोड़, अनावासीय भवनों के लिए 800 करोड़, नवसृजित जनपदों और पुलिस आवासीय अनावासीय भवनों के लिए 300 करोड़, नवसृजित जनपदों में पुलिस लाइंस के निर्माण हेतु भूमि क्रय हेतु पैंसठ दशमलव सात जीरो करोड़ की व्यवस्था को प्रस्तावित किया गया है। तो कानून व्यवस्था को चुस्त दुरुस्त रखने के लिए यहाँ पे सरकार के द्वारा राज्य सरकार ने अपने बजट में यहाँ पर संरचना के विकास को यहाँ पे महत्ता प्रदान की है। साथ ही साथ अगर हम देखें यहाँ पे सेफ सिटी योजना के अंतर्गत महिलाओं की सुरक्षा के लिए लखनऊ, गौतम बुद्ध नगर, आगरा, वाराणसी, गोरखपुर, प्रयागराज में योजना लागू किए जाने हेतु पाँच सौ तेईस दशमलव तीन चार करोड़ रुपए की व्यवस्था यहाँ पे प्रस्तावित है। जनपदीय थानों हेतु सुरक्षा उपकरणों एवं अस्त्र शस्त्र हेतु ढाई सौ करोड़ की व्यवस्था को प्रस्तावित किया गया है। साथ ही पुलिस इमरजेंसी प्रबंध प्रणाली के अंतर्गत यूपी 112 योजना के द्वितीय चरण की वित्तीय वर्ष 2022-23 में प्रारंभ किया जाएगा। इसके सुदृढ़ीकरण हेतु सात सौ तीस दशमलव आठ आठ करोड़ रुपए की व्यवस्था को प्रस्तावित किया गया। कानून व्यवस्था को विशेष स्थलों पर बेहतर बनाने के लिए भी इस साल के बजट में प्रावधान किए गए, जैसे मेट्रो रेल, धार्मिक स्थलों, अयोध्या, काशी, मथुरा, ऐतिहासिक स्थलों, ताजमहल, हवाई अड्डों, बैंकों, अन्य वित्तीय संस्थानों, औद्योगिक उपक्रमों, सामरिक महत्वपूर्ण प्रतिष्ठानों आदि की उत्तम संरक्षा, सुरक्षा एवं उत्तर प्रदेश विशेष सुरक्षा बल का गठन किया गया है, जिसे दो सौ छिहत्तर दशमलव छह छह करोड़ रुपए का प्रस्ताव के लिए प्रस्तावित यहाँ पर किया गया है। कानून व्यवस्था के अंतर्गत ही सरकार की अपराध व अपराधियों के प्रति जीरो टॉलरेंस नीति के अनुरूप प्रदेश की कानून व्यवस्था को और अधिक मजबूत बनाया जा रहा है। प्रदेश स्तर पर 50 चिन्हित माफिया व इनके गैंग के सदस्यों और सहयोगियों के विरुद्ध प्रभावी कार्यवाही भी कराई जा रही है। खाद्य सुरक्षा अधिनियम को भी इस साल के बजट में यहाँ पे प्रस्तावित किया गया है। योजना के अंतर्गत प्रदेश के लगभग 15 करोड़ लोग इसमें लाभान्वित होंगे। यह देश के विशालतम खाद्यान्न वितरण कार्यक्रम है, जिसका विस्तार अप्रैल 2022 से जून 2022 तक कर दिया गया।
इन्वेस्टर समिट को भी यहाँ पर इस साल के बजट में रखा गया है। इन्वेस्टर समिट 2018 के आयोजन से प्राप्त चार दशमलव छह आठ लाख करोड़ तक के निवेश के प्रस्तावों में लगभग तीन लाख करोड़ के निवेश प्रस्तावों का कार्यान्वयन विभिन्न चरणों में है। आगामी तीन जून को इन्वेस्टर समिट की तीसरी ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी में पचहत्तर हजार करोड़ रुपए से अधिक के निवेश के प्रस्तावों को धरातल पर उतारा जाएगा। इसके अलावा अन्य क्षेत्रों को लेकर भी यहाँ पे कुछ आपको फैक्ट इसमें देख लीजिए, जैसे कि राज्य आपदा मोचक निधि दो हज़ार एक सौ पैंसठ करोड़ साठ लाख रुपए की व्यवस्था प्रस्तावित की गई। इसी तरह स्टेट डिजास्टर मिटिगेशन फंड के पाँच सौ इकतालीस दशमलव चार जीरो लाख करोड़ का प्रस्ताव किया गया। दो हज़ार इक्कीस बाईस में बाढ़ और अतिवृष्टि से हुई फसल क्षति के सापेक्ष चौदह दशमलव नौ आठ लाख कृषकों को पाँच सौ छब्बीस दशमलव एक तीन करोड़ रुपए के कृषि निवेश के अनुदान प्रदान किए जाएंगे। साथ ही पूर्व चेतावनी के लिए पूरे क्षेत्र में यहाँ पर एक अभिनव मॉडल विकसित करना, मौसम विभाग द्वारा वेबसाइट पर अपलोड मौसम पूर्व चेतावनी अलर्ट को बिना किसी टाइम लैग के सॉफ्टवेयर इंटीग्रेशन के माध्यम से एसएमएस और आईवीआरएस कॉल्स द्वारा पोर्टल में दर्ज एक दशमलव दो पाँच करोड़ जनता को रियल टाइम में प्रेषित कर उन्हें बचाव हेतु जानकारी दी जाएगी। इसके अलावा प्रथम बार में सरकार की आपदा राहत योजनाओं को आम जनमानस हेतु सुगमता से पहुंचाने के लिए एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म आपदा प्रहरी विकसित किया जाएगा। न्याय के दृष्टिकोण से अगर देखें तो इस साल के बजट में उत्तर प्रदेश राष्ट्रीय विधि विश्वविद्यालय प्रयागराज के निर्माण के हेतु दो हज़ार बाईस तेईस में सौ करोड़ रुपए के बजट का प्रावधान है। वहीं उच्च न्यायालय के इलाहाबाद और लखनऊ पीठ के लखनऊ पीठ के कार्यों के निर्माण के निर्माण के कार्यों हेतु सात सौ पाँच करोड़ रुपए, अधीनस्थ न्यायालयों के आवासीय और अनावासीय भवनों के लिए छह सौ करोड़ रुपए, प्रदेश के अधीनस्थ न्यायालयों की सुरक्षा व्यवस्था को सुनिश्चित करने के लिए सीसीटीवी कैमरे और उपकरणों के लिए पचास करोड़ रुपए और उत्तर प्रदेश अधिवक्ता कल्याण निधि में पंजीकृत ऐसे अधिवक्ता जो अपने पंजीकरण के तीस वर्ष की अवधि पूर्ण कर चुके हैं को पूर्व में अधिवक्ता कल्याण निधि से धनराशि के रूप में डेढ़ लाख दी जाती थी, जिसे बढ़ाकर पांच लाख रुपए कर दिया गया। अधिवक्ता कल्याण निधि हेतु न्यासी समिति को नब्बे करोड़ रुपए की व्यवस्था प्रस्तावित है। इसके अलावा प्रदेश के अधिवक्ताओं को सुविधा हेतु यहाँ पर अधिवक्ता चैम्बर के निर्माण के लिए बीस करोड़ रुपए का प्रस्ताव दिया गया है। खाद्य एवं रसद के क्षेत्र में देखें तो अंत्योदय एवं पात्र गृह गृहस्थी कार्ड धारकों को निःशुल्क खाद्यान्न, साबुत चना, रिफाइंड सोयाबीन ऑयल, आयोडाइज नमक, प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के लाभार्थियों को दो निःशुल्क एलपीजी सिलेंडर रिफिल वितरण हेतु छह हजार पाँच सौ इकहत्तर करोड़ रुपए तेरह लाख की यहाँ पर व्यवस्था की गई। इसी तरीके से वन एवं पर्यावरण के क्षेत्र में को भी यहाँ पर इस साल के बजट में प्राथमिकता दी गई है और उसको लेकर भी इस साल के बजट में कुछ प्रावधान किए गए हैं। जैसे उत्तर प्रदेश के वनावरण वृक्षावरण की जो स्थितियां हैं भौगोलिक क्षेत्र के लिहाज से नौ पॉइंट टू थ्री प्रतिशत है, जिसे दो हज़ार तीस तक पंद्रह प्रतिशत किए जाने का लक्ष्य है। वर्षा काल दो हज़ार बाईस में वृक्षारोपण हेतु पैंतीस करोड़ पौधरोपण का लक्ष्य है।
अब आज़ादी के अमृत महोत्सव के उपलक्ष्य में अन्नपूर्णा वन, नगर वन, अमृत वन, गंगा किनारे वनीकरण योजना के लिए स्थलों का चयन, वृक्षारोपण किया जाएगा ताकि यहाँ पर कार्बन के अवशोषण, पर्यावरण का संतुलित किया जा सके। प्रदेश की जनता को पेड़ पौधों, पशु पक्षियों, प्राकृतिक संसाधनों के प्रति संवेदनशील और जागरूक बनाने के लिए इको टूरिज्म को बढ़ावा देना। 2022-23 में सारनाथ डियर पार्क में वन्यजीवों का प्रबंधन, पर्यटक सुविधाओं का विकास, उत्तर प्रदेश Uttar Pradesh में गैंडों अन्य महत्वपूर्ण संकटापन्न वन्यजीवों, उनके प्राकृतिक आवास, दीर्घकालीन व बृहद संरक्षण योजना, राज्य आर्द्रभूमि संरक्षण प्रबंधन और की स्थापना हेतु तीन करोड़ सत्तर लाख रुपए की व्यवस्था की गई। इसी तरीके से शहीद अशफाकुल्ला खां प्राणी उद्यान गोरखपुर सोसाइटी हेतु कॉर्पस फंड के लिए 50 करोड़ की व्यवस्था। प्रदेश में 12 प्रमुख नदियों को 141 बिंदुओं का सघन अनुश्रवण, 319 नालों का नियमित अनुश्रवण, साथ ही यहाँ पे प्रदूषित उत्प्रवाह के निस्तारण नालों में नहीं किया जाएगा। इसके अतिरिक्त प्रदेश में 110 सीवेज उत्प्रवाह संयंत्रों, सात संयुक्त उत्प्रवाह शुद्धिकरण संयंत्रों, 1560 अति प्रदूषणकारी औद्योगिक इकाइयों के नियंत्रण के अनुश्रवण किया जा रहा है। पर्यटन के लिहाज से अगर देखा जाए तो उत्तर प्रदेश पर्यटन नीति के माध्यम से छः सौ तिरानवे दशमलव एक छः हज़ार नौ सौ इकतीस दशमलव आठ एक करोड़ रुपए का निवेश प्रस्तावित है। एक सौ चौरासी ऐसे प्रस्तावों को पंजीकृत किया गया है। उत्तर प्रदेश में 2021 में 10 करोड़ 1 लाख पर्यटक आए, जिसमें से भारतीय पर्यटकों की संख्या 10 करोड़ एवं विदेशी पर्यटकों की संख्या 1 लाख रही। प्रतिवर्ष की भांति 2021 में अयोध्या में दीपोत्सव का आयोजन किया गया। राम की पैड़ी पर नौ लाख इकतालीस हजार पाँच सौ इक्यावन दीप जलाकर गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड भी बनाया गया। वाराणसी में देव दीपावली, महाशिवरात्रि, बैलून फेस्टिवल, बरसाना में भव्य रंगोत्सव, लखनऊ में लखनऊ रेजिडेंसी में आज़ादी का अमृत महोत्सव और ड्रोन व लेजर शो का आयोजन किया गया। इसी तरीके से उत्तर प्रदेश विंध्य धाम तीर्थ विकास परिषद है तीन करोड़ पचास लाख, उत्तर प्रदेश चित्रकूट धाम तीर्थ विकास है तीन करोड़ पचास लाख की व्यवस्था प्रस्तावित है। मुख्यमंत्री पर्यटन स्थलों के विकास के लिए 250 करोड़, वाराणसी के पर्यटन सुविधाओं सौंदर्यीकरण के लिए 100 करोड़, अयोध्या में पर्यटन सुविधाओं सौंदर्यीकरण के लिए 100 करोड़ का प्रावधान किया गया। संस्कृत एवं धर्मार्थ कार्यों के लिए यहाँ पे बजट में देखा जाए तो वाराणसी, गोरखपुर, शाहजहांपुर, सुल्तानपुर में प्रधानमंत्री के द्वारा विभिन्न योजनाओं के लोकार्पण, शिलान्यास का सांस्कृतिक प्रस्तुतियां दी गई। 2000 लोक कलाकारों को रोजगार प्रदान करना। महर्षि वाल्मीकि जयंती के अवसर पर प्रदेश के समस्त जनपदों में वाल्मीकि रामायण पाठ, रामचरितमानस पाठ, भजन गायन का यहाँ पे 1000 कलाकारों को इसमें प्रतिभाग किया। वाराणसी में संत रविदास संग्रहालय और सांस्कृतिक केंद्र की स्थापना 25 करोड़ रुपए, संत कबीर संग्रहालय की स्थापना हेतु 25 करोड़ रुपए की व्यवस्था को प्रस्तावित किया गया। जनजाति संग्रहालय के निर्माण हेतु 60 करोड़ रुपए की व्यवस्था प्रस्तावित है। वहीं संग्रहालयों की स्थापना, निर्माण, विस्तार, उन्नयन के लिए यहाँ पे 20 करोड़ रुपए की व्यवस्था को प्रस्तावित किया गया। राम जन्मभूमि मंदिर अयोध्या धाम पहुंच मार्ग के निर्माण हेतु 300 करोड़ रुपए।
अयोध्या में जन सुविधाओं के पार्किंग के निर्माण के लिए दो सौ नब्बे दशमलव सात सत्तर लाख करोड़, दो सौ नब्बे, सॉरी, दो सौ नौ करोड़ और सत्तर लाख रुपए की व्यवस्था की गई। वाराणसी में निर्मल गंगा घाट काशी विश्वनाथ धाम के पहुंच मार्ग के विस्तारीकरण के लिए सत्तर करोड़ रुपए की व्यवस्था। ऑनलाइन एकीकृत मंदिर सूचना प्रणाली है तो यहाँ पे पचास लाख रुपए की व्यवस्था प्रस्तावित है। प्राविधिक शिक्षा की बात करें तो प्रदेश में एक सौ अट्ठानवे राजकीय, एक सौ उन्नीस अनुदानित, दो सौ सत्रह संस्थाएं हैं। एक सौ अड़सठ सत्रों में दो हज़ार इक्कीस बाईस में प्रशिक्षण प्रदान किया जाता है। उनचास पॉलिटेक्निक यहाँ पर निर्माणाधीन और स्थापना प्रक्रिया में है, पीपीपी मोड पर इन्हें बनाया जाएगा। बारह सौ छाछठ निजी क्षेत्र डिप्लोमा स्तरीय संस्थाओं में छात्र छात्राओं को प्रवेश दिया जा रहा है। राजकीय अनुदानित निजी क्षेत्र की समस्त संस्थाओं को सम्मिलित करते हुए कुल प्रवेश क्षमता का करीब एक हजार सॉरी एक लाख छब्बीस हजार चार सौ छत्तीस करोड़ रुपए का यहाँ पे प्रस्ताव दिया गया। बजट में एक बात और यहाँ पे कही गई कि प्रदेश सरकार की वन ट्रिलियन इकॉनमी डॉलर की इकॉनमी की योजना के क्रम में छात्र छात्राओं को अधिक रोजगार देना, इमर्जिंग टेक्नोलॉजी आधारित उद्योगों हेतु मैन पावर को उपलब्ध कराना और इसके लिए 2022-23 में न्यू एज ट्रेड्स के अंतर्गत चार पाठ्यक्रम data science, machine learning, internet of things, cyber security, drone technology के शिक्षण प्रशिक्षण को यहाँ पे प्रस्तावित किया गया। व्यवसायिक एवं कौशल विकास के लिए यहाँ पर देखें तो चार औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थानों को मॉडल आईटीआई के रूप में विकसित करना, नवीन राजकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थाओं में इकतीस को पीपीपी मॉडल पर संचालित करने का लक्ष्य, उत्तर प्रदेश कौशल विकास मिशन के द्वारा 2022-23 में दो लाख युवाओं को पंजीकृत करते हुए प्रशिक्षण प्रदान करने का लक्ष्य रखा गया है। आईटी और इलेक्ट्रॉनिक्स के क्षेत्र में देखा जाए तो सरकार के द्वारा उत्तर प्रदेश डेटा सेंटर नीति 2021 के तहत तीन डेटा सेंटर पार्क की स्थापना, दो सौ छप्पन मेगावाट डेटा सेंटर उद्योग को विकसित करना और इसके लिए बीस हजार करोड़ रुपए के निवेश का लक्ष्य रखा गया है। बेसिक शिक्षा के क्षेत्र में 2021-22 में एक लाख बत्तीस हजार नौ सौ बारह परिषदीय प्राथमिक, उच्च प्राथमिक, कंपोजिट विश्वविद्यालय विद्यालयों में एक दशमलव छह छह करोड़ बच्चों का नामांकन कराया गया। 2022-23 में परिषदीय विद्यालयों में स्कूल चलो अभियान के तहत अंतर्गत छात्रों को छात्र नामांकन करीब दो करोड़ रखा गया। समग्र शिक्षा अभियान के तहत अठारह हजार छह सौ सत्तर करोड़ बहत्तर लाख रुपए की व्यवस्था प्रस्तावित है। इसी तरीके से शैक्षिक सत्र 2021-22 में प्रदेश परिषदीय माध्यमिक, उच्च प्राथमिक विद्यालय, अशासकीय सहायता प्राप्त प्राथमिक, पूर्व माध्यमिक विश्वविद्यालय विद्यालय कक्षा एक से आठ तक अध्ययन छात्र छात्राओं के उपयोगार्थ हेतु यूनिफॉर्म, स्वेटर, स्कूल बैग, जूता, मोजा इत्यादि की धनराशि यहाँ पर डीबीटी मॉड्यूल के तहत सीधे छात्र छात्राओं, माता पिता के अभिभावकों को सीधे बैंक खाते में हस्तांतरित किए जाने की व्यवस्था की गई है। एक दशमलव पाँच सात करोड़ रुपए बच्चे लाभान्वित होंगे। 2022-23 के लिए इसके लिए बजट में 370 करोड़ का प्रस्ताव किया गया। मध्याह्न भो, भोजन योजना के तहत 2022-23 में प्रदेश के एक दशमलव चार चार लाख प्राथमिक और उच्च प्राथमिक विद्यालयों में अनुरत अध्ययनरत दो करोड़ यहाँ पे छात्रों को यहाँ पे आ, इसके अंतर्गत कवर किया जाएगा। माध्यमिक शिक्षा के तहत अगर हम देखें तो शैक्षिक स्तर पर पहुंच के लिए दो सौ अड़सठ नवीन विद्यालय, तीन तीस बालिका छात्रावास, तीन सैनिक स्कूल संचालित किए गए हैं। सैनिक स्कूलों के लिए अट्ठानवे करोड़ अड़तीस लाख रुपए का प्रस्ताव है। संस्कृत शिक्षा को व्यवसाय परक बनाने के लिए आधुनिक विषयों के साथ इसे समावेश करना, एनसीईआरटी का पाठ्यक्रम लागू करना, संस्कृत पाठशालाओं को अनुदान के लिए तीन सौ चौबीस दशमलव चार एक या इकतालीस लाख करोड़ रुपए की व्यवस्था प्रस्तावित है। वहीं समग्र शिक्षा अभियान के तहत दो हज़ार बाईस तेईस में आठ सौ छत्तीस दशमलव आठ जीरो लाख रुपए की व्यवस्था प्रस्तावित है। उच्च शिक्षा के क्षेत्र में अगर हम देखें तो आधुनिक तकनीकी का प्रयोग करते हुए गुणवत्तायुक्त सार्वभौमिक रोजगार परक शिक्षा उपलब्ध कराने के लिए राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 को प्रस्तावित या प्रभावी रूप से क्रियान्वित करने के लिए सरकार प्रतिबद्ध है। प्रदेश में तीन नए राज्य विश्वविद्यालय बनाए जाएंगे। माँ शाकुंभरी विश्वविद्यालय सहारनपुर, महाराजा सुहेलदेव राज्य विश्वविद्यालय आजमगढ़, राजा महेंद्र प्रताप सिंह राजा राज्य विश्वविद्यालय अलीगढ़ का यहाँ पे शिलान्यास किया जा चुका है। प्रदेश के राजकीय महाविद्यालयों में स्मार्ट क्लासेस की व्यवस्था के लिए 10 करोड़ रुपए का प्रस्ताव है। वहीं राजकीय महाविद्यालयों के निर्माणाधीन भवनों को पूर्ण किए जाने के लिए 200 करोड़ रुपए का प्रस्ताव है। पचहत्तर नए राजकीय महाविद्यालयों की स्थापना हेतु निर्माण कार्य भी यहाँ पर प्रगति में है। भूतत्व खनिकर्म के रूप में अगर देखा जाए तो ऑनलाइन के किए जाने का उद्देश्य है ईज ऑफ डूइंग बिजनेस को बढ़ावा देना, खनन से जुड़ी सेवाओं, साधारण मिट्टी के खनन, परिवहन, बाढ़ जमा, उपखनिज के व्यवस्थापन, परियोजनाओं के निर्माण, उससे निकले उपखनिज निस्तारण, खनिज भंडारण, अनुज्ञा, उपखनिज परिहार, पट्टा निष्पादन, खनिज परिवहन करने वाले वाहनों के पंजीकरण की कार्यवाही ऑनलाइन समयबद्ध ढंग से की जाएगी। खादी व ग्रामोद्योग के दृष्टिकोण से अगर देखा जाए तो इसमें मुख्यमंत्री ग्रामोद्योग रोजगार योजना के अंतर्गत 2022-23 में 800 इकाइयों को इसमें स्थापना करना, 16,000 लोगों को रोजगार देना। पंडित दीनदयाल उपाध्याय खादी विपणन विकास सहायता योजना के लिए 15 करोड़ रुपए की व्यवस्था को प्रस्तावित किया गया है। उक्त धनराशि चौंतीस प्रतिशत खादी कामगारों को सीधे उनके खाते में पारदर्शी तरीके से, विपणन विकास हेतु तैंतीस प्रतिशत खादी संस्थाओं को तैंतीस प्रतिशत धनराशि की सहायता प्रदान की जाएगी, जिससे खादी के उत्पादन में गुणोत्तर वृद्धि हो सके। इसके अलावा हथकरघा एवं वस्त्र उद्योग के लिए अगर हम देखें तो इसमें अनुसूचित जाति के बुनकरों को स्वरोजगार हेतु बढ़ावा देने के लिए झलकारी बाई कोरी हथकरघा एवं पारलूम विशेष घटक योजना को संचालित किए जाने हेतु आठ करोड़ रुपए की व्यवस्था प्रस्तावित है। वहीं प्रदेश के पावरलूम बुनकरों को रियायती दरों पर विद्युत उपलब्ध कराने के लिए ढाई सौ करोड़ का प्रस्ताव रखा गया। बाकी यहाँ पर मुख्य बजटीय संकेतक हैं, राज्य के वचनबद्ध व्यय के मुख्य बजटीय संकेतक, जैसे कि देखा जाए तो यहाँ पर सरकार के, राज्य सरकार के इस बजट में वेतन पर यहाँ पर करीब जो खर्च अनुमान है आपको एक लाख तिरपन हज़ार पाँच सौ उनहत्तर दशमलव छः छः करोड़ रहेगा। पेंशन पर देखा जाए तो सत्तर हज़ार सात सतहत्तर दशमलव सात पाँच करोड़, ब्याज का जो रहेगा पैंतालीस हज़ार नौ सत्ताईस दशमलव चार छः करोड़ रुपए का बजट अनुमान है। इन तीनों को अगर हम मिला लेते हैं तो दो लाख छिहत्तर हज़ार छः छः सौ चौंतीस करोड़ रुपए, ऋणों का प्रतिदान दो बाईस हज़ार पाँच सौ तिरसठ, ऋण सेवा अड़सठ हज़ार पाँच सौ पचास, राजस्व व्यय पैंतालीस चार लाख छप्पन हज़ार नवासी, राजस्व प्राप्ति चार लाख निन्यानवे हज़ार दो सौ बारह करोड़ रुपए। इसी तरह इन सारी चीज़ों का यहाँ पर वेतन पर वेतन राजस्व व्यय तैंतीस दशमलव सात प्रतिशत, पेंशन राजस्व व्यय दो दशमलव नौ प्रतिशत, ब्याज राजस्व व्यय सात दशमलव एक प्रतिशत, वेतन राजस्व प्राप्तियाँ दशमलव आठ प्रतिशत, पेंशन राजस्व प्राप्तियाँ दशमलव चार प्रतिशत, ब्याज राजस्व प्राप्तियाँ नौ दशमलव दो प्रतिशत यहाँ पे रहने का अनुमान है। इसके अलावा इन सभी चीज़ों को यदि हम मिला लें, अर्थात वेतन, पेंशन, ब्याज प्लस राजस्व प्राप्तियाँ, तो ये साठ दशमलव सात प्रतिशत हैं। पेंशन वेतन, पेंशन, ब्याज, राजस्व प्राप्तियों को मिलाएं तो पचपन दशमलव चार प्रतिशत हैं। ऋण सेवा और राजस्व प्राप्तियाँ तेरह दशमलव सात और राजस्व बचत और राजस्व प्राप्तियाँ आठ दशमलव छः। तो ये आपका उत्तर प्रदेश का इस साल का बजट रहा है, जो सभी महत्वपूर्ण घटनाक्रम हाईलाइट्स हमने यहाँ पर देख लिए हैं। सभी यहाँ पे तथ्यवार जानकारी ले ली है, योजना, घोषणाएं, बजटीय आवंटन, घाटा इत्यादि के बारे में। इसको अच्छे से स्टडी कर लीजिए, सारे फैक्ट यहाँ पर हैं। रिवीजन एक दो बार कर लीजिए एग्जाम से पहले यहाँ पर, ताकि यहाँ पर अगर कोई क्वेश्चन इससे पूछा जाए तो आप उसका अच्छे से आंसर दे सकें। तो आज के लिए इतना ही। Thank you so much and good luck.